अस्सलाम स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने। Find the quantity of the heat needed to melt 100 gram of the ice at minus 10 degree Celsius into water at the 10 degree Celsius. कितनी क्वांटिटी जो है आपके पास हीट की चाहिए आइस को मेल्ट करने के लिए माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से, और वो फिर वाटर में कन्वर्ट होगी और 10 डिग्री सेल्सियस तक उसका टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाएगा। अब ये देखें, इसमें कहने को एक सेंटेंस है लेकिन एक पूरा प्रोसेस है, और इस प्रोसेस में सबसे पहले ये जो आइस है, इस आइस का टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा आपके पास माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से ज़ीरो तक, और जब तक ये टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है ना, ये आइस ही रहती है सॉलिड फॉर्म में, इसकी कोई स्टेट चेंज नहीं होती। फिर उसके बाद ये जब एनर्जी एब्जॉर्ब करती है तो फिर इसकी स्टेट चेंज होती है। ये वाला प्रोसेस जिसमें इसका टेम्परेचर आइस का चेंज हुआ, उसको हम, हम एनर्जी को Q1 कहते हैं, जिसमें टेम्परेचर माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज़ होकर ज़ीरो हो रहा है। अच्छा, फिर सेकंड में हमारे पास मेल्टिंग हो रही है। मेल्टिंग में आइस आपकी मेल्ट हो रही है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट होना शुरू हो गई है, और इसका टेम्परेचर जब ये मेल्टिंग होगी तो ये वाटर में कन्वर्ट हो जाती है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ड्यूरिंग मेल्टिंग टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आता, जितनी भी एनर्जी एब्जॉर्ब होती है वो उसको मेल्ट करने में यूज़ होती है, उसको हम Q2 कहते हैं। और फिर जब वो आइस मेल्ट हो जाती है, यानी कि उसका मास ज़ीरो डिग्री पे चला जाता है, फिर अब उसका टेम्परेचर दोबारा इंक्रीज़ होगा कहाँ तक, 10 डिग्री तक, और फिर ये एनर्जी जो यहाँ पे एब्जॉर्ब होगी उसको हम Q3 कहेंगे। तो हम तीन तरह की एनर्जीज़ यहाँ पे फाइंड करेंगे। Q1 ये वो एनर्जी है Q1 जो आइस के टेम्परेचर को माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से ज़ीरो पे लेके चली जाती है। अब यहाँ पे चूँकि टेम्परेचर में इंक्रीज़ आया तो यहाँ पे हम फार्मूला अप्लाई करेंगे E is equal to M C delta T, ठीक है। अच्छा, यहाँ मेल्टिंग हो रही है, मेल्टिंग में कोई टेम्परेचर में चेंज नहीं आया, यहाँ पे सिंपल फार्मूला अप्लाई होगा Q is equal to M H F, ठीक है। और Q3 वो एनर्जी है जिसमें आपके पास जो आइस है इसका टेम्परेचर जो यानी कि मेल्ट हो चुकी थी, लिक्विड फॉर्म में आ गई थी आइस ज़ीरो डिग्री पे, फिर उसका टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा ज़ीरो से टेन डिग्री पे। याद रखिएगा गाइस, जहाँ जहाँ टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा, Q1 में चेंज आया टेम्परेचर में और Q3 में चेंज आया, वहाँ पे जो फार्मूला लगता है वो है एम सी डेल्टा टी, यानी कि Q1 के लिए भी देख लें मैंने फार्मूला यूज़ किया, ये एनर्जी है, एनर्जी को आप ई से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं और Q से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये Q1 है, तो Q1 और Q3 के लिए तो एम सी डेल्टा टी वाला फार्मूला लगेगा।
और Q2 जो है वो मेल्टिंग के लिए प्रोसेस यहाँ पे यूज़ हुआ है, तो सिंपल वो मेल्टिंग वाला फार्मूला आप लगाएंगे M into H F, ठीक है। अब ये देख लें इन्होंने कैसे निकाली है, आपके सामने मैं भी शेयर कर चुका हूँ, दोबारा देखना। अब इसमें सबसे पहले आपने केस में मास को कन्वर्ट कर लिया केजी के अंदर, और केजी में कितना मास आ गया 0.1 केजी। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आइस की आपको दी हुई है 2100 जाउल्स पर केजी। तो पहले तो आपकी आइस का टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ है ना, माइनस टेन से ज़ीरो, तो आपने फार्मूला लगाया delta Q one is equal to M C delta T. Mass कितना है आपके पास, आइस के लिए की बात हो रही है तो आइस का जो मास थ्रू आउट द आइस का ही रहेगा वो 0.1 के जी है। आइस की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी लेंगे अभी हम, क्योंकि उसका टेम्परेचर माइनस टेन से ज़ीरो तक गया है, तो ये स्टेट आइस ही है अभी, ये भी लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हुई है। और चेंज कितना है टेम्परेचर में, माइनस टेन से ज़ीरो टेन आया, तो ये देख लें एम की वैल्यू, सी की वैल्यू और चेंज इन टेम्परेचर तीनों हमने यहाँ पे पुट की हैं। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आइस की 2100 है, चेंज इन टेम्परेचर ये आपका है, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया 2100 जाउल्स। ये पहला स्टेप है जिसमें आपकी आपका आइस सिर्फ ज़ीरो डिग्री पे पहुंचा है। फिर आपका आइस मेल्ट होना शुरू हो गया है, वो एनर्जी Q2 है, और वहाँ पे मास को हमने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन के साथ। ये पॉइंट दी हुई है गिवन है क्वेश्चन में three three six joules पर three hundred thirty six thousand joules per K G ये आइस के लिए है। इससे हमने मल्टीप्लाई किया तो हमें वो एनर्जी मिल गई जिसने आइस को मेल्ट किया। अब ये Q2 है, अब आइस मेल्ट हो चुकी है, लेकिन मेल्ट होने के बाद अभी उसका टेम्परेचर ज़ीरो ही था और वो ज़ीरो से टेम्परेचर इंक्रीज़ होकर टेन की तरफ जा रहा है। हाँ, लेकिन ये है कि अब वो आइस वाटर फॉर्म में आ चुकी है। तो अब हमने जब एनर्जी निकाली है उसकी तो हमने फार्मूला लगाया वही वाला Q is equal to M C delta T. Mass आपको पता है पॉइंट वन है, लेकिन अब जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी यूज़ होगी वो लिक्विड फॉर्म में आ चुका है, तो वो वाटर की यूज़ होगी 4200, अब वो 2100 यूज़ नहीं होगी। चेंज इन टेम्परेचर कितना आ रहा है, टेन, ज़ीरो से टेन तक इंक्रीज़ हुआ है तो टेन आएगा। इन तीनों को हमने मल्टीप्लाई किया, हमें पता चल गया क्यू थ्री भी 4200 आ गया। हमें Q1 भी पता है, हमें Q2 भी पता है, हमें Q3 भी पता है। इन तीनों को हमने ऐड किया, हमें टोटल एनर्जी मालूम हो जाएगी जो यहाँ पे आइस ने एब्जॉर्ब की है, वो हमारे पास आती है 39,900 जाउल्स।